हाय फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त टॉम। आज की हमारी स्टोरी का नाम The Monkey and Two Cats, बंदर और दो बिल्लियाँ। चलो फ्रेंड्स, स्टोरी स्टार्ट करते हैं। Once upon a time, two cats found a piece of bread and cut it into two pieces. एक बार दो बिल्लियों ने रोटी का एक टुकड़ा पाया और उसे दो टुकड़ों में काट दिया। But one piece was slightly bigger than the other. Both the cats wanted the bigger piece. लेकिन एक टुकड़ा दूसरे से थोड़ा बड़ा था। दोनों बिल्लियां बड़ा टुकड़ा चाहती थी। Then they went to a monkey who was taking rest in the branch of a tree. फिर वे एक बंदर के पास गए जो एक पेड़ की डाली पर आराम कर रहा था। They asked him to sort out the matter. The monkey said, Don't worry, I'll make both the pieces equal. उन्होंने उसे इस समस्या को सुलझाने के लिए कहा। बंदर ने कहा, चिंता मत करो, मैं दोनों टुकड़ों को बराबर बांट दूंगा। Then it took a bite from the bigger piece, but this made the other piece larger. So it took a bite from the other piece. फिर बंदर ने बड़े टुकड़े से काट लिया, लेकिन इससे दूसरा टुकड़ा बड़ा हो गया, इसलिए इसने दूसरे टुकड़े से काट लिया। This continued till the pieces became very small. Seeing this, the cats pleaded, Sir, we are satisfied. यह तब तक चलता रहा जब तक कि टुकड़े बहुत छोटे नहीं हो गए। यह देखकर बिल्लियों ने निवेदन किया, सर, हम संतुष्ट हैं।
Let us have the pieces now. The shrewd monkey replied, This is my fee for sorting out the problem. चलो अब हमारे पास रोटी है। चतुर बंदर ने जवाब दिया, यह आपकी समस्या को हल करने का मेरा शुल्क है, यानी कि फ़ी है। Saying this, it gobbled up the remaining bread. Two cats only kept looking at the face of each other. यह कहते हुए उसने जो रोटी के टुकड़े बचे थे वो छीन लिए। दो बिल्लियां केवल एक दूसरे का चेहरा देखती रही। दोस्तों, इस स्टोरी का मोरल है don't believe in a shrewd जज। एक चतुर न्यायाधीश में विश्वास नहीं करते।